जय माता दी दोस्तों, World Best Magic में आपका हार्दिक स्वागत है। कैसे हैं आप सब? ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। दोस्तों, कार्तिक मास के कृष्ण पक्ष की त्रयोदशी तिथि को धनतेरस का पर्व मनाया जाता है। धनतेरस के दिन भगवान धन्वंतरी जी का जन्म हुआ था। दिवाली के पाँच दिनों के त्यौहार में धनतेरस सबसे पहला और महत्वपूर्ण पर्व है। इस दिन भगवान धन्वंतरी की पूजा का विधान है। साथ ही धनतेरस के दिन माता लक्ष्मी और धन के देवता कुबेर के अलावा यमदेव को भी दीपदान किया जाता है। साथ ही इस दिन खरीदारी का बड़ा ही महत्व है। खास तौर पर इस दिन लोग सोने चांदी का सामान और बर्तन की खरीदारी करते हैं। मान्यता है कि धनतेरस के दिन खरीदी गई वस्तुओं में तेरह गुना की वृद्धि होती है। वैसे तो खरीदारी के लिए धनतेरस का पूरा दिन ही उत्तम होता है, लेकिन इस दिन यदि शुभ मुहूर्त को देखकर खरीदारी की जाए तो आपको काफ़ी लंबे समय तक शुभ फल की प्राप्ति होती है। तो चलिए जानते हैं कि साल 2023 में धनतेरस का पर्व कब मनाया जाएगा। तो दोस्तों, इस साल त्रयोदशी तिथि की शुरुआत 10 नवंबर 2023 की दोपहर को बारह बजकर पैंतीस मिनट पर हो जाएगी और त्रयोदशी तिथि की समाप्ति 11 नवंबर 2023 की दोपहर को एक बजकर सत्तावन मिनट पर होगी। इस साल धनतेरस का पर्व 10 नवंबर 2023 दिन शुक्रवार को मनाया जा रहा है। और बात करें धनतेरस की पूजा के शुभ मुहूर्त की, तो इस दिन पूजा का शुभ मुहूर्त शाम पाँच बजकर सैंतालीस मिनट से लेकर शाम सात बजकर तैंतालीस मिनट तक रहेगा। इस शुभ मुहूर्त की कुल अवधि एक घंटा छप्पन मिनट की है। और इस दिन प्रदोष काल शाम पाँच बजकर तीस मिनट से लेकर रात आठ बजकर आठ मिनट तक रहेगा। और इस दिन वृषभ काल शाम पाँच बजकर सैंतालीस मिनट से लेकर शाम सात बजकर तैंतालीस मिनट तक रहेगा। और दोस्तों, इस दिन खरीदारी करने का शुभ मुहूर्त 10 नवंबर की दोपहर दो बजकर पैंतीस मिनट से लेकर 11 नवंबर को दोपहर एक बजकर सत्तावन मिनट तक रहेगा। इस शुभ मुहूर्त में आप सोना, चांदी, बर्तन आदि जो भी खरीदारी करनी है वह आप कर सकते हैं। दोस्तों, धनतेरस के दिन लोग अपनी सामर्थ्य के अनुसार मकान, वाहन से लेकर आभूषण, बर्तन, इलेक्ट्रॉनिक्स के सामान आदि खरीदते हैं। धनतेरस के दिन खरीदारी के लिए ऐसी मान्यता है कि इस दिन की गई खरीदारी से संपत्ति में तेरह गुना की वृद्धि होती है, इसीलिए इस दिन लोग जमकर खरीदारी करते हैं। दोस्तों, धनतेरस का दिन भले ही खरीदारी के लिए बहुत ही शुभ माना जाता है, लेकिन इसका अर्थ ये नहीं है कि आप इस दिन किसी भी वस्तु को खरीद कर घर ले आएं। धनतेरस पर केवल शुभ चीज़ों की ही खरीदारी करें। खास तौर पर धनतेरस के दिन काले कपड़े, लोहे का सामान, प्लास्टिक का सामान, शीशे का सामान आदि खरीदने से बचना चाहिए। इसीलिए धनतेरस के दिन ये जानना बेहद ही ज़रूरी है कि इस दिन आपको क्या-क्या खरीदना है। दोस्तों, धनतेरस के दिन धनिया खरीदना बहुत ही शुभ होता है।
धनिया का बीज या साबुत धनिया खरीदने से घर में खूब बरकत होती है। आप धनतेरस के दिन धनिया खरीदें और इसे दिवाली की पूजा में चढ़ाएं। इसके बाद इन धनिया के बीजों को आप अपने घर के गमले में बो दें। इसके अलावा धनतेरस पर आप चाहे कितनी भी शॉपिंग क्यों न कर लें, लेकिन इस दिन झाड़ू खरीदना ना भूलें। इस दिन झाड़ू खरीदने का अपना ही महत्व है। धनतेरस के दिन झाड़ू खरीदने से माँ लक्ष्मी बेहद ही प्रसन्न होती हैं और पूरे साल घर में बरकत करती हैं। बस ध्यान रखें कि झाड़ू प्लास्टिक की नहीं होनी चाहिए। इस दिन सीख वाली झाड़ू ही खरीदनी चाहिए और झाड़ू खरीदने के बाद उसमें सफ़ेद रंग का धागा बांधना चाहिए। दोस्तों, इसके अलावा धनतेरस के दिन आप सोना, चांदी, पीतल आदि धातु की वस्तुएं भी खरीद सकते हैं। इस दिन धातु से बना सामान खरीदना भी बेहद ही शुभ होता है। दोस्तों, सोना चांदी बर्तन के अलावा आप इस दिन कुबेर यंत्र भी खरीद सकते हैं। इस दिन श्री यंत्र खरीदना भी शुभ माना जाता है। इसके अलावा इस दिन गोमती चक्र या कौड़ी खरीदना भी बेहद ही शुभ होता है। गोमती चक्र और कौड़ी माता लक्ष्मी को बेहद ही प्रिय हैं। इनको खरीदने से वे बहुत ही प्रसन्न होती हैं। इसके अलावा धनतेरस के दिन नमक खरीदना भी शुभ होता है। धनतेरस के दिन आप नमक अवश्य खरीदें और दिवाली के दिन इसी नमक से घर में पोछा लगाएं और इसी नमक का भोजन भी बनाएं। इससे घर में सुख, शांति और समृद्धि का वास होता है। तो दोस्तों, ये जानकारी आपको अच्छी लगी तो कमेंट में जय माता दी ज़रूर लिखें और अगर आपका कोई सवाल है तो उसे कमेंट बॉक्स में अवश्य पूछ लें और इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।